नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4Win में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जूट उत्पादन करने वाले राज्यों के नाम एक ट्रिक के माध्यम से कैसे जान सकते हैं उसके बारे में। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें फसलों से रिलेटेड क्वेश्चंस याद करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, यानी कि कौन सी फसल रबी की है, कौन सी खरीफ की है, कौन सी जायद की है, क्या-क्या चीज़ें किन-किन फसलों में पैदा होती हैं, खरीफ की फसल में क्या-क्या चीज़ें पैदा होती हैं, किन-किन चीज़ों की पैदावार होती है, या जूट उत्पादन करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं, गेहूं उत्पादन करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं, धान भारत के किन-किन क्षेत्रों में ज़्यादा मात्रा में उगता है, कहाँ सबसे कम उगता है। इस तरीके के कई क्वेश्चंस आपसे सामान्य ज्ञान में, आपसे पर्यावरण के अंतर्गत, टेट में, सी टेट में, ईवीएस में, सुपर टेट में या अन्य किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कई बार पूछे जाते हैं। और कई लोग इन क्वेश्चंस को थोड़ी सी जानकारी ना होने के कारण गलत कराते हैं। और हम सभी जानते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में एक-एक नंबर का कितना महत्व होता है। तो ऐसी गलती ना हो और हमारा बेशकीमती एक नंबर बेकार ना जाए, उसके लिए हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे कि कैसे इस छोटी सी मज़ेदार सी ट्रिक को याद रख के हम याद रख सकते हैं कि जूट उत्पादन करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं। इससे पहले भी मैं गेहूं उत्पादन करने वाले और ऐसे ही कई अन्य वीडियो अपलोड कर चुकी हूं, जिसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और अगर आप उनकी पीडीएफ चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हैं। संपर्क करिए, हमारा नंबर है 9496369356। इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप नोट्स लेने की प्रक्रिया को जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी इस ट्रिक को। जूट उत्पादन करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं, उनका नाम हम याद करेंगे। और ट्रिक है हमारी मॉम बाप। सुनने में थोड़ी अजीब लग रही होगी, लेकिन हम इसे ऐसे ही याद रख सकते हैं कि माँ को हम अक्सर मॉम कहते हैं और पिताजी को बापू, बॉप, डैड, इन शब्दों से पुकारते हैं। तो बस ये एक जस्ट ट्रिक है याद करने के लिए, जो कि आपके सामने है, मॉम बाप। ठीक, क्या-क्या होगा इसके अंतर्गत आइए जानते हैं कि किस-किस अक्षर से क्या-क्या बनेगा, कौन-कौन सा राज्य बनेगा। पहला एम से आपका बनेगा मेघालय, उसके बाद दूसरा है आपका राज्य ओ से ओडिशा। ओडिशा ओ से याद रखेंगे, जिसे हम उड़ीसा लिखते हैं, ठीक। उसके बाद फिर आपका एम आता है, तो एम से हमारा अगला राज्य बनेगा महाराष्ट्र। इस तरीके से मोम से आपके तीन राज्य बन गए। अब आगे हम चलेंगे बाप। बाप में आपके चार अक्षर आ रहे हैं, बी ए ए पी, तो इनसे चारों से एक एक राज्य बनेगा। बी से बिहार, एक ए से आपका बनेगा असम, दूसरे ए से आपका बनेगा आंध्र प्रदेश और पी से आपका बनेगा पश्चिम बंगाल। तो इस तरीके से इन सातों अक्षर से आपके सात राज्य बने, जो जूट उत्पादन करने वाले प्रमुख राज्यों में से एक हैं। एक बार मैं फिर दोहरा देती हूँ कि कौन-कौन से वो राज्य हैं। पहला है मेघालय, दूसरा उड़ीसा, तीसरा महाराष्ट्र, चौथा बिहार, पांचवा असम, छठवां आंध्र प्रदेश और सातवां पश्चिम बंगाल। तो ये थे आपके सात प्रमुख राज्य जो जूट उत्पादन करने वाले प्रमुख राज्य हैं भारत के अंदर। उम्मीद करती हूँ कि ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। छोटा सा वीडियो था जिससे आपका समय भी बर्बाद ना हो और आपका एक नंबर भी आपको मिल जाए। अगर आप नोट्स चाहते हैं, नंबर हमारा है nine four nine six three six nine three five six, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए, आप नोट्स ले सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।